नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का SAHITYA JYOTI में। आज की इस वीडियो में हम लोग सिलेबस पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले क्लास 5 का जो हिंदी विषय है उस पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो में हम लोग तीनों summative, first summative, second summative और थर्ड समेटिव का जो भी सिलेबस है वो मैं आपको बताऊंगी। परंतु उससे पहले मैं आपको यह बताना चाहती हूँ कि यह सिलेबस जो है वो मैं West Bengal board teachers cooperative board की तरफ से जो सिलेबस रिलीज़ की जाती है वो बता रही हूँ, जो कि अधिकांशतः स्कूलों में अपनाई जाती है। हाँ, इनमें से शिक्षक अपने अनुसार कुछ एकाध पाठ कम कर सकते हैं, ठीक है, वो उनकी अपनी सुविधा अनुसार होता है, परंतु मुख्य रूप पर यही विषय मतलब यही चैप्टर्स एग्जाम में आते हैं। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं फर्स्ट समेटिव का क्या क्या सिलेबस रहेगा। तो देखिए, इसमें हमारी जो पाठ्य पुस्तक है वह है path bahar, ठीक है। path bahar से कौन कौन से चैप्टर्स जो हैं वो फर्स्ट समेटिव में आने वाले हैं, ठीक है, सबसे पहले मैं आपको वो बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहला पाठ जो है वह आ रहा है, वह देश कौन सा है, ठीक है, जो कि path bahar का पहला पाठ है। इसके बाद दूसरा सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। तीसरा 26 जनवरी की परेड। के बाद जो है वो कविता है हम बालक। के बाद किस्मत का खेल। के बाद ओलंपिक खेल। फिर कबड्डी और उसके बाद भगत सिंह। बच्चों ये सारे चैप्टर्स जो हैं वो फर्स्ट समेटिव में आएंगे। हाँ, इसमें से कुछ एक आध चैप्टर जो हैं वो टीचर्स अपनी स्वेच्छा अनुसार कम कर सकते हैं, वो उनके ऊपर निर्भर करता है, इसलिए आप उनसे एक बार अवश्य पूछ लें कि कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं, पर मुख्यतः यही चैप्टर्स जो हैं वो फर्स्ट समेटिव में आते हैं। इसके अलावा अगर हम व्याकरण की बात करें, ठीक है, अगर हम व्याकरण की बात करें, ठीक है, व्याकरण में आपका जो पुस्तक है उसका नाम है भाषा पाठ। भाषा पाठ, भाषा पाठ के अंदर कौन क्या क्या आ रहा है? भाषा पाठ के अंदर सबसे पहला आपको आ रहा है व्यंजन संधि, ठीक है, व्यंजन संधि, और दूसरा जो आ रहा है वो है शब्द और पद, ठीक है। ये आपका फर्स्ट समेटिव का सिलेबस है, ठीक है। इसके अलावा अब हम लोग इसके बाद सेकेंड समेटिव सिलेबस की बात करेंगे। सेकेंड समेटिव सिलेबस की बात करेंगे। देखिए जो हमारा सेकेंड समेटिव है, ठीक है, सेकेंड समेटिव जो है वो फुल मार्क्स आपका 20 का होगा, ठीक है। फर्स्ट समेटिव जहाँ फुल मार्क्स आपका 10 का है, वहीं सेकेंड समेटिव जो है वो फुल मार्क्स आपका 20 का है। इसमें हमारे path bahar से, पाठ बाहर, इसमें path bahar से कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं? पहला चैप्टर जो है वो है आपका, बता रही हूँ मैं, एक सेकंड रुकिए। पहला चैप्टर जो है वो है आपका भूल गया है क्यों इंसान, ठीक है, क्यों इंसान, ठीक है। दूसरा जो है वो है पहाड़िया वर्षा के सुर में। तीसरा बादल चौथा मूर्ख मगरमच्छ की kahani. पांचवा चैप्टर जो है वो है आपका मैंने पक्षी उड़ा दिए, मैंने पक्षी उड़ा दिए। छठा चैप्टर जो है वो है अमृतवाणी। के बाद आपका सद्व्यवहार, सद्व्यवहार और के बाद रेलगाड़ी। ठीक है, सेकेंड सेमेटिव के लिए आपके ये सारे चैप्टर्स हैं। अगर हम लोग व्याकरण की बात करें तो व्याकरण के भीतर हमारी जो भाषा पाठ की पुस्तक है, भाषा पाठ, ठीक है, उसके भीतर पहला आपको आएगा लिंग, दूसरा जो है वचन और तीसरा जो है वो है पत्र लेखन। ठीक है, व्याकरण के अंदर से सेकेंड सेमेटिव में ये चीजें आएंगी। एवं अगर अब हम लोग थर्ड सेमेटिव की बात करें, थर्ड सेमेटिव में कौन कौन से चैप्टर्स आएंगे। थर्ड सेमेटिव जो है वो क्लास 5 के लिए फुल मार्क्स होगा आपका 50। फर्स्ट सेमेटिव जहाँ 10 नंबर का है, सेकेंड सेमेटिव वही 20 मार्क्स का है और थर्ड सेमेटिव जो है वो आपका 50 मार्क्स का है। इसके भीतर कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं? इसके भीतर आपको आ रहा है आसमान वाले दो मित्र, ठीक है, दूसरा आपका अंधेर नगरी, तीसरा समय कविता, के बाद sir Isaac Newton. Third summative जो है बच्चों वो आपका फाइनल एग्जाम होगा, ठीक है, और ये आपका होगा नवंबर के लास्ट या फिर दिसंबर के स्टार्टिंग में, ठीक है। ये बाद का चैप्टर है ईदगाह, फर्स्ट समेटिव जो एग्जामिनेशन है वो आपका संभवतः अप्रैल के फर्स्ट वीक में हो सकता है आयोजित की जा सकती है। ठीक है, अगर हम 6 नंबर चैप्टर की बात करें तो दादी अम्मा के बाद दैनिक जीवन में आत्मरक्षा का महत्व, और उसके बाद आखिरी चैप्टर पुस्तकें असली मित्र हैं, पुस्तकें असली मित्र। ठीक है, ये चैप्टर्स हैं। अगर हम भाषा पाठ की बात करें कि भाषा पाठ में कौन कौन सा आएगा इस बार थर्ड समेटिव फाइनल एग्जाम में भाषा पाठ, तो भाषा पाठ के अंदर आपका आएगा पुरुष, ठीक है, फिर आएगा आपका विलोम शब्द, के अलावा आपका आएगा अनुच्छेद रचना, यानी किसी विषय पर आपको अनुच्छेद लिखना होगा, अनुच्छेद रचना। ठीक है बच्चों, तो ये आपका क्लास 5 का फर्स्ट समेटिव, सेकंड समेटिव और थर्ड समेटिव का सिलेबस है हिंदी विषय का। शिक्षक इसमें कम या अधिक जो भी उनको उचित लगता है आप लोगों के लिए वो कर सकते हैं, परंतु मुख्य रूप से यही पाठ आने वाले हैं। आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी, इससे आपको अवश्य जानकारी मिलेगी। और यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे, आपको जानकारी मिले, लगे कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल है, तो आप इसको ज़रूर पसंद कीजिएगा, ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसी के साथ धन्यवाद।